Hey everyone, welcome to the class 24। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि डेली मॉर्निंग में एट एम एट फिफ्टीन पे हम लोग हमारा एक इंपॉर्टेंट सेशन करते हैं थर्टी टू फोर्टी मिनट का, जहां पे हम लोग daily current affair कवर करते हैं, ठीक है। और उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे। पिछले सात दिन में मैं जयपुर में नहीं था तो मैंने ओबीएस से क्लास आप लोगों के लिए करी। एक दिन भी क्लास अपनी छूटी नहीं है, तो सारे दिन के सारे लेक्चर आपके पास अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हैं। क्योंकि वहाँ पे इन सात दिनों में कई सारे ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आर्टिकल ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है, ठीक है। आ, अभी वापस से मैंने स्ट्रीमिंग की करके वापस से क्लास बनाई है, क्योंकि पहले वाली तो पता नहीं अपने आप ही बंद हो गई कैसे। चलो, तो आज के सेशन की बात करें तो आज हम लोग थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट का सेशन है जो कि हम लोग करने वाले हैं। सबसे पहले द हिंदू की बात करें तो तीन आर्टिकल आपको द हिंदू पे मिलेंगे। इसके अलावा इंडियन एक्सप्रेस पे एक आर्टिकल है, फाइनेंशियल एक्सप्रेस पे एक आर्टिकल है, pib पेरिस में आपको पांच आर्टिकल है जो कि मिलेंगे। तो टोटल मिला के दस आर्टिकल है जो कि आज हम लोग कवर करने वाले हैं। Good morning, good morning everyone, good morning. एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी लोग ज्वाइन कर सके। सबको लग रहा होगा कि क्लास बंद हो गई या फिर क्लास चल नहीं रही है, तो ये मैंने वापस से इवेंट है जो कि क्रिएट किया है। चलिए, इसके अलावा अगर आप में से कोई इलेवेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास या नीट की तैयारी कर रहा है तो class24 पे जाके कोर्स ले सकते हैं। इसके अलावा रेलवे के लिए, एसएससी के लिए, आपके ट्वेल्थ बोर्ड के लिए या फिर आपके सीटेट के लिए, है ना, ये सारे कोर्सेज आप भी class24 पे अवेलेबल है, है ना। आप जीके का कोर्स भी ले सकते हैं जो कि मेरा वाला अवेलेबल है। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, उसके बाद में प्रिपरेशन में जाना है, यहाँ पे आपको जीके ई बुक और पीडीएफ वाला कोर्स है जो कि मिल जाएगा। आज का कोट ऑफ द डे देखते हैं। I won't, I won't let you be disappointed, I will show my fighting spirit. देखो ये क्वेश्चन है ना, हमेशा आपको अपने लिए छोड़ना चाहिए और अपने से ही पूछना चाहिए और अपने आप को ही जवाब है जो कि देना चाहिए, है ना। बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों से आपकी एक्सपेक्टेशन होती है, लोग आपकी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं कर पाते, आपको बुरा लगता है, हो सकता है सामने वाले को भी बुरा लगता हो, लेकिन आपको तो बुरा लगता ही लगता है। लेकिन एक बात हमेशा यकीन मानिए, जितना आप सामने वाले से एक्सपेक्ट करते हो और आपको बुरा लगता है ना, उससे कई ज्यादा बुरा लगता है जब हम लोग हमसे एक्सपेक्ट करते हैं और हम लोग उसको पूरा नहीं कर पाते। उस वाले केस के लिए हमेशा एक सवाल का जवाब हमेशा अपने पास रखो कि I won't let you be disappointed. मैं खुद को कभी डिसअपॉइंट नहीं होने दूंगा, मैं खुद को कभी भी डाउन नहीं होने दूंगा, मैं मेहनत करूंगा जितनी आप मेहनत कर सकते हो, जो भी आप कर सकते हो। देखो आपके पास में दिन के अंदर चौबीस घंटे हैं, है ना, उसमें से अगर आप आठ घंटे नौ घंटे भी डिसिप्लिन के साथ में अगर आप अपने जो भी काम कर रहे हो जिंदगी के अंदर, जॉब कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आप उसको देना चालू कर दोगे ना और डेडिकेशन के साथ में, मतलब डिसिप्लिन तो होना ही चाहिए, लेकिन साथ में प्रोडक्टिविटी भी अच्छी होनी चाहिए और साथ में वहां पे कुल मिला के आपका दिमाग वहां पे लगा हुआ होना चाहिए, आपका दिल दिमाग सब कुछ एक जगह पे होना चाहिए। अगर आप अपना सच में मेहनत कर रहे हो ना, तो आज नहीं तो कल ऐसी इस दुनिया में कोई पावर नहीं है जो कि आपको रोक सके। मैं मान सकता हूं किस्मत जो है वो थोड़ी आज खराब होगी, कोई बात नहीं, किस्मत कब तक खराब रह सकती है किसी इंसान की, जिंदगी भर कभी नहीं होती ना, हमेशा सबका ऊपर और नीचे जो है वो जिंदगी में चलता रहता है। लेकिन आप जिंदगी को मौका तो तब दोगे ना तब आप मेहनत करोगे। पहले कर्म है उसके बाद में किस्मत आती है। ओके, किस्मत को मौका देने के लिए भी आपको कर्म है जो कि करने पड़ते हैं, वही आज आपका कर्म है। ओके, तो अपने आप को जो है डिसअपॉइंट मत करो और फाइटिंग स्पिरिट है जो कि जिंदा रखो। कभी कभार ऐसा बुरा लगेगा, कोई बात नहीं, उस दिन रिलैक्स कर लो, कोई दिक्कत नहीं, अगले दिन से वापस उठो और वापस से अपनी स्पिरिट है जो कि दिखाओ। चलिए आज के फ्रंट की द हिंदू की बात करें तो सबसे पहले तो सिक्किम में तो अभी आपको मालूम है ट्रेजेडी हुई थी, कई लोगों की डेथ है जो कि हो गई थी बिकॉज ऑफ द एक लेक में बर्स्ट होने के बाद में। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो फ्लड में अभी 14 और लोगों की डेथ है जो कि यहाँ पे हो गई, तो नंबर जो है वो काफी बढ़ गया है, 100 से भी ज्यादा लोग हैं जो कि अभी तक मिले नहीं है, जिसमें आर्मी के भी हमारे बहुत सारे जवान हैं, है ना, तो वो यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला है ईडी को कि मनीष सिसोदिया के खिलाफ कोई भी एविडेंस नहीं है एक स्टेटमेंट को छोड़ के। तो एक्चुअली कल परसों भी हम लोग बात कर रहे थे कि कोई खास है ना, ईडी को 4 महीने हो चुके हैं मनीष सिसोदिया को जेल में रखते हुए, अभी संजय सिंह को भी ले चुकी है, लेके जा चुकी है। और दोनों केस के अंदर सिर्फ एक आदमी, एक बिजनेसमैन है दिनेश अरोड़ा, उसने स्टेटमेंट दिया है कि मैंने इन लोगों को ब्राइब दिया। उसके अलावा कोई भी एविडेंसेस, कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट कुछ भी नहीं है जहां पे आ, इनको कोई मुजरिम या आ, जो है ना यहाँ पे सजा है जो कि दे सके। तो सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को बोला है कि भाई अपना पूरा केस की लाइन ऑफ चेन बनाओ, हर चीज जो है वो रिलेट होनी चाहिए, एविडेंसेस होने चाहिए, तब जाके कोर्ट के अंदर जो कि ये प्रूव हो पाएगा। अदरवाइज आपके पास में कोई भी एविडेंसेस नहीं है, बस एक स्टेटमेंट के, और स्टेटमेंट तो कोई किसी के खिलाफ भी कुछ भी बोल सकता है। संजय सिंह को भी इसी स्टेटमेंट के, के वजह से ही ईडी है जो कि लेके गई है। चलिए यहां पे मोदी जी का स्टेटमेंट है, यहां पे एफआईआर को लेकर है। आपको मालूम है कि आपको मालूम है कि सेक्शन 41 डी, देखो सेक्शन 41 डी जो है ना, समझ गए, ये होता है आपका राइट राइट ऑफ अरेस्ट। जब भी, भी आपको अरेस्ट किया जाएगा तो आपको एफआईआर की एक कॉपी है जो कि दी जाती है, कंपलसरी है। लेकिन अभी तक आ, दिल्ली पुलिस जो न्यूज क्लिक के जो फाउंडर को लेके गई है ना, और उनके एचआर मैनेजर को जो लेके गई है, है ना, उनको अभी तक एफआईआर की कॉपी भी नहीं मिली थी। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने जो है वो बोला है कि भाई ये तो राइट है इनका, इनको कॉपी दे दो कम से कम, ताकि आगे अपना वकील को बुला के कुछ केसेस लड़ सके। तो वो यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे दोस्तों नोबेल का लिटरेचर है उसकी घोषणा करी गई है। चलिए, तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट यही वाला है जो कि आपको मालूम है नोबेल का लिटरेचर अवार्ड का अनाउंसमेंट हुआ है। अभी 3 दिन से हम लोग पढ़ ही रहे, हमने किस किस का पढ़ लिया, मेडिसिन का पढ़ लिया, आ, हमने केमिस्ट्री का कवर कर लिया, हमने फिजिक्स का भी कर लिया, और अभी लिटरेचर का जो है वो घोषित किया गया है। चलिए, तो जॉन फोसे 64 की एज है, नॉर्वे से बिलोंग करते हैं और इनको दोस्तों लिटरेचर का अवार्ड है जो कि नोबेल का मिला है। पिछले 30 से 35 सालों से जो है ये राइटिंग के अंदर है। 1990 में जब इन्होंने राइटिंग स्टार्ट करी थी ना, अपना करियर समझते हुए, अपने हॉबी समझते हुए, तब इनके पास में दो वक्त के खाने का पैसा भी नहीं था। उन्नीस सौ नाइन, मतलब ये देखो नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर तो इतना बुरा हाल था कि स्ट्रगलिंग थी, अपने दोनों वक्त का खाना भी जो गुजारा कर ले वो भी बड़ा मुश्किल था। उसके बाद में किसी ने इनको मौका दिया एक प्ले का स्टार्टिंग पार्ट है जो कि लिखने के लिए, एक छोटा सा प्ले था 5 मिनट का, उसका स्टार्टिंग पार्ट। अच्छा स्क्रीन कट रही है क्या?
Just give me a second. तो इन्होंने क्या किया, जब उसका स्टार्टिंग पार्ट जब लिखा तो उन्होंने इतना अच्छा लिखा कि उनको पूरा का पूरा जो है उन्होंने बाद में लिखना चालू कर दिया। अब इनको पता लग गया कि यार ये तो मेरा बहुत सही काम है और ये मैं बहुत अच्छे तरीके से कर सकता हूं। एक बार रुक जाओ, उसको मुझे थोड़ा सेटल करने दो। ठीक है, अभी होपफुली अभी पहले से बेटर होगा। ठीक है, तो उन्होंने वो पूरा प्ले जो कि एक ही बार में लिख दिया। उसके बाद में इन्होंने तीन किताबें भी लिखी हुई, एक सेवन वॉल्यूम लिखा हुआ, तीन तो खैर इंटरनेशनल बुकर प्राइज के लिए नॉमिनेट करी गई थी, सात किताबें 1200 पेज की विथआउट कोई फुल स्टॉप, एक फुल स्टॉप भी नहीं है, मतलब पूरी स्टोरी एज इट इज। तो इन्होंने धीरे धीरे जो है वो अपना टैलेंट पहचाना कि मेरा राइटिंग, पोयम लिखना, ये सब जो है इनका टैलेंट है। धीरे धीरे लिखते चले गए और आज फाइनली जो है तीस से पैंतीस साल बाद इनको, उससे पहले भी बहुत सारे अवार्ड है जो कि इनको मिले हुए हैं। नॉर्वेजियन है, नॉर्वे की जो लैंग्वेज है, है ना, नोवरस, उसी लैंग्वेज के अंदर ये नॉर्मली लिखते हैं। कई सारे छोटे बच्चों की किताबें, पोएट्री, प्लेज, नोवेल, कई सारे ऐसी चीजें हैं जो कि इनके द्वारा लिखी गई। सबसे पहले जो मेजर वर्क था वो था बोट हाउस नाम से इनकी किताब थी, वो बहुत फेमस हुई थी। इसके अलावा इनके लिए ऐसा बोला जाता है, है ना, कि ये हमेशा इनकी जो किताबें रही है वो हमेशा वॉइस रही है उन लोगों की जो बोल नहीं पाते, यानी कि फॉर एग्जांपल जो मिडिल क्लास या जो lower section of the society है जिनकी कोई वॉइस नहीं है, उनके बारे में इन्होंने बहुत चीज़ें हैं जो कि लिखी है, उनकी आवाज़ बनकर इन्होंने बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि लिखी है। तो इन्होंने अपनी राइटिंग से जो चेंज लेके आया, देखो नोबेल अवार्ड मिलता है लिटरेचर के अंदर तब है तब आप पीस, हार्मनी ये सब जो है वो डिफाइन करते हो अपनी राइटिंग से, तो वो सब में जो है ये काफ़ी सक्सेसफुल है जो कि अपने ओवर द ईयर काम की वजह से रहे हैं। ऑलराइट, दो कुछ साल पहले तक तो 10 साल 15 साल पहले तक तो ये बिल्कुल एथिस्ट थे, मतलब उसके बाद में धीरे धीरे थोड़ा गॉड में बिलीव रखने लगे। और 83 के अंदर उन्होंने रेड ब्लैक करके एक और लिखी थी नोवेल, वो भी बहुत फेमस हुई, है ना। सेप्टोलॉजी, एक सेमी ऑटोबायोग्राफी लिखी इन्होंने मैग्नम ऑपस के ऊपर, सात पार्ट है, 1200 पेज है विदाउट फुल स्टॉप, और उसमें से कुछ पार्ट जो है इंटरनेशनल बुकर प्राइज के लिए भी शॉर्टलिस्ट करे गए थे। चलिए ठीक है, तो कई सारे इनके प्लेज और कई सारे बुक्स हैं जो कि काफी फेमस है, ध्यान रखिएगा। नोबेल प्राइज लिटरेचर की बात करें तो आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन जब आप लिटरेचर में करते हो, किसी एक किताब के लिए नहीं मिलता, ये आपके आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए मिलता है। स्टॉकहोम में मिलेगा, स्वीडिश एकेडमी के द्वारा दिया जाएगा। इंडियन 11 मिलियन स्वीडिश क्रॉन जो है यहाँ पे प्राइज मनी 1901 में पहली बार किसको मिला था, सली प्रद्युमन जो है इनको सबसे पहले मिला था। तो लिटरेचर में इनके काम की वजह से इनका जो पोएटिक कंपोजिशन था वो परफेक्शन, आइडियलिज्म, कुल मिला के दिल और दिमाग दोनों का कॉम्बिनेशन, हार्ट एंड इंटेलेक्चुअलिज्म का कॉम्बिनेशन माना जाता था, इसीलिए इनको मिला था। ऑलराइट, ध्यान रखिए। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 16 की। यहां पे दोस्तों बात करी गई है किसके बारे में, रैंकिंग के बारे में जो कि है इंटरनेट फ्रीडम को लेकर। तो इंटरनेट फ्रीडम के अंदर हमारी रैंकिंग दोस्तों पुअर आई है, तो वो यहाँ पे बताया गया है। हम लोग इस वाले आर्टिकल में तीन प्रोस्पेक्टिव देखेंगे। एक तो देखेंगे इंटरनेट फ्रीडम वाली रैंकिंग जो कि अभी रिसेंटली आई है, इसी के साथ में कोरिलेट करेंगे इंटरनेट का जो शटडाउन है ये, और साथ में आ, जो हमारा प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है, क्योंकि दो फ्रीडम की रैंकिंग हम लोग एक साथ कोरिलेट करके पढ़ लेंगे, है ना। बैड न्यूज बस ये है कि तीनों के अंदर आ, कुछ गुड न्यूज नहीं है, तीनों के अंदर हमारी रैंकिंग खराब है, लेकिन एग्जाम के लिए जरूरी है। चलिए ठीक है, तो ये वाली न्यूज इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ भी यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो इंटरनेट फ्रीडम की बात किया जाए तो एक फ्रीडम हाउस करके ग्रुप है, उन्होंने ये रैंकिंग जो कि जारी करी है कि कितनी फ्रीडम है जो कि आपको ऑनलाइन मिलती है किसी भी चीज को अपनी बात को बताने के लिए, बोलने के लिए, लिखने के लिए, अपने एक्सप्रेशन दिखाने के लिए, समझ गए, ये वाली कहानी है। तो रैंकिंग जीरो से लेकर सौ के बीच में मानी जाती है और सौ जो है वो सबसे ज्यादा फ्रीडम वाला कंट्री माना जाता है। दुनिया में आइसलैंड नंबर वन पे 94 स्कोर है, उसके बाद में यूके, उसके बाद जर्मनी, है ना। तो ये स्कोर है ऊपर के प्लेयर्स का। इंडिया की, है ना, इंडिया की बात करें नंबर वन पे तो आइसलैंड है, यह ऊपर का नंबर वन आपको ध्यान रखना है। इंडिया की रैंकिंग आपको ध्यान रखनी है जो कि हम लोग पार्टली फ्री के अंदर है पचासवें नंबर के ऊपर। टोटल स्कोर हमारा पचासवां है, ओके। और 29 कंट्रीज है जिनके वहां पे ऑनलाइन फ्रीडम डिटेरियोरेट यानी कि खराब हुई है। 20 ऐसे कंट्रीज है जहां पे ये बेहतर हुई है। तो 29 खराब, 20 बेहतर, यानी कि ज्यादातर खराब है जो कि दुनिया में हुई है। तो हमारे यहाँ पे टोटल स्कोर जो हमें मिला है वो 50 का स्कोर है जो कि यहाँ पे मिला है, ठीक है। According to the Freedom House, ये वॉशिंगटन बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। ग्लोबल इंटरनेट फ्रीडम डिक्लाइन हुई है पिछले कई सालों से और पिछले तेरह साल से लगातार ग्लोबल इंटरनेट फ्रीडम डिक्लाइन ही होती जा रही है। इस बार भी 20 कंट्री बेहतर की तरफ गए, 29 कंट्रीज किसके ऊपर गए, खराब की तरफ चले गए। तो वही यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे रिपोर्ट है freedom on the net 2023। Report का नाम क्या है, फ्रीडम ऑन द नेट 2023, ये रिपोर्ट का नाम है एक्चुअली। तो इसमें एआई यूज करके जो है वो बताया गया कि गवर्नमेंट एजेंसीज क्या कर रही है कि खुद के खिलाफ जो है लोगों को बात करने से रोक रही है, एआई को, टेक्नोलॉजी को यूज कर रही है, जो भी उनके खिलाफ बोलता है उसको शट डाउन करना, उसके खिलाफ हेट्रेड कमेंट करना, इस तरह की काफी सारी चीजें हैं जो कि करी गई। तो ये तेरहवां एडिशन है दोस्तों जो कि ह्यूमन राइट के बारे में बात करता है ऑनलाइन, कि ह्यूमन राइट जो ऑनलाइन मिलते हैं उसको लेकर। तो यहाँ पे वही रैंकिंग बताई गई है। WhatsApp सर्विलियंस, इंस्टाग्राम सर्विलियंस, बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस को हटाना। कुछ टाइम पहले इंडिया के बारे में भी यहाँ पे बताया गया कि डिजिटल सप्रेशन है जो कि बढ़ता जा रहा है। और हमने, है ना, जैसे कि अभी एक वो मूवी आई थी, एक डॉक्यूमेंट्री आई थी मोदी जी के ऊपर, गुजरात राइट्स के ऊपर, तो वो बैन कर दी गई सब जगह से। बैन करने के बाद में लॉ भी लेके आया गया कि अगर हम लोग इंडिया ने बोल दिया कि अगर हमें कोई चीज़ पसंद नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको प्रॉपर बैन भी कर सकते हैं, इंटरनेट वालों को सबको बैन करना पड़ेगा। पहले तो क्या था, सिर्फ आप मूवी को सेंसरशिप कर सकते थे कि आपने मूवी रिलीज करने के लिए अलाउ नहीं करी। अब वो तो पुरानी बात हो चुकी है, अब तो डिजिटल कंटेंट भी सेंसरशिप के अंदर है जो कि आ चुका है कि अगर सरकार को लगता है कि भाई नहीं ये कंटेंट ऐसा है जिससे पीस, हार्मनी या फिर कुछ भी एक्स वाई जेड कोई भी चीज अगर सरकार के फेवर में नहीं है या फिर अगेंस्ट है तो उसको वो ब्लॉक है जो कि करवा सकते हैं। तो पांच ऐसे सेंसरशिप मेथड है जो कि यूज करे जाते हैं। Internet connectivity restriction, social media के प्लेटफॉर्म को ब्लॉक करना, वेबसाइट को ब्लॉक करना, वीपीएन को ब्लॉक करना और forced removal of the content. तो पांच में से चार के अंदर हमारे यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन हो चुका है, एक बस वीपीएन वाला है जो कि अभी इंप्लीमेंटेशन नहीं हुआ। कई सारी वेबसाइट्स जो है वो पॉलिटिकल सोशल रिलीजन कंटेंट की वजह से ब्लॉक करी गई। प्रो गवर्नमेंट कमेंटेटर जो है वो ऑनलाइन डिस्कशन को मैनिपुलेट कर रहे हैं। ऐसी काफी सारी जानकारी है जो कि यहाँ पे दी गई है। ऑलराइट, चलिए, तो हमारे लिए जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, आप तो रैंकिंग ध्यान रखिएगा, नंबर वन पे कौन है और हम लोग किस नंबर पे है, बस ये दो तीन चीजें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है, बाकी कुछ खास नहीं है। चलिए ठीक है, अगर मैं बात करूं पूरी दुनिया में इंटरनेट दोस्तों कितने दिन बंद रहा है, तो पिछले ओवर द फाइव सिक्स ईयर्स अगर आप देखोगे तो 2016 में 30 दिन तो रहा दुनिया में इंटरनेट बंद और हमारे देश में रहा 75 दिन। तो नंबर ग्लोबल शटडाउन उल्टा है, दुनिया में तो रहा 75 दिन और हमारे इंडिया में रहा उसमें से 30 दिन, मतलब 50% तो मतलब पूरी दुनिया का इंटरनेट जो है वो हमारे देश में बंद रहा। इसी प्रकार से रैंकिंग आगे बढ़ती चली गई। 2022 की बात करोगे तो दुनिया में 187 डेज है जो कि इंटरनेट बंद रहा और उसमें से इंडिया में 984 डेज है जो कि बंद रहा। मतलब अफगानिस्तान, पाकिस्तान सब पीछे छोड़ दिया हमने इंटरनेट बंद करने के, के लिए। तो और इंटरनेट बंद होता है तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, मतलब आप देखो कितने सारे बिजनेसेस की प्रॉब्लम होती है। स्विगी, जोमेटो, ओला, उबर तो बेचारे चली पूरे इंटरनेट के ऊपर रहे, तो उनके तो हालत उस दिन वो सारे ठाले बैठे रहते बेचारे, उस दिन का रोजगार उनका पूरा चले जाता है। तो 84 डेज यानी कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीन महीने हो गए, तीन महीने बहुत ज्यादा नहीं हुए, तो 12 महीनों में से तीन महीने जो है वो इंटरनेट बंद रहा है। कितने लोगों के रोजगार जो है वो उस दिन नहीं हो पाते हैं। चलिए ठीक है, तो वही ये डेटाबेस है जो कि बताया गया है। इसके अलावा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में बात करें, 2023 की रिपोर्ट जारी करी गई, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, जिसमें हमारी रैंकिंग दुनिया के 180 कंट्री में से 161 है जो कि बताई गई है। स्कोर जो है वो 36 का है, इससे पहले हम लोग 150 नंबर के ऊपर थे। इसके अंदर अगर बात करें तो भूटान 90 है, ये तो खैर बाकी आपके रैंकिंग आसपास की तो पूछेंगे नहीं, है ना। चलिए, हमसे जो नीचे है वो चाइना, मैक्सिको, ईरान, पाकिस्तान, ये सब कंट्रीज है जो कि 172 और बाकी सारी कंट्रीज को यहाँ पे बताया गया है जो हमसे भी पुअर वाली कंडीशन में। चाइना यहाँ पे सेम जो इंटरनेट फ्रीडम वाली जो रैंकिंग आई है ना, उसमें चाइना दुनिया में सबसे खराब है। चाइना में तो खैर आप जिनपिंग भाई साहब के खिलाफ तो कुछ <laughs> ठीक है बोलना सवाल ही नहीं उठता। अली बाबा जैसे लोग हैं, वो अली बाबा को जो जैक मा वो गायब हो जाते हैं रात में, रात में जैक मा के खिलाफ तो जिनपिंग के खिलाफ बोलने पे तो, तो सबसे खराब जो है वो चाइना का है उसके अंदर भी फ्रीडम इंडेक्स में। चलिए इंटरनेट फ्रीडम के अंदर है ना।
चलो, तो 1993 के अंदर जो है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे का घोषणा करी गई थी, है ना। विंडहॉक डिक्लेरेशन जो है ये अडॉप्ट करी गई थी यूनेस्को के द्वारा। तब बोला गया था कि प्रेस की फ्रीडम जो है वो बहुत जरूरी है, उसको लेकर यहाँ पे बोला गया। थीम रखी गई 2023 की shaping a future of rights, ये थीम है जो कि 2023 की है ना वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो डे है उसकी रखी गई थी। इसमें क्राइटेरिया पांच होते हैं, जैसे कि पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट होता है, लीगल है, इकोनॉमिक है, सोशल कल्चर है और साथ में सेफ्टी है। ये पांच पैरामीटर के तौर पर रैंकिंग है जो कि निकाली जाती है। आगे बात करते हैं पेज नंबर 17 दोस्तों, यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश को पहला बैच जो कि यूरेनियम का मिल गया है। बांग्लादेश का भी सपना दोस्तों फाइनली पूरा हुआ, क्योंकि 1200 मेगावाट का एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है इलेक्ट्रिसिटी के लिए। इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो है वो रशिया यहाँ पे इंस्टॉल कर रहा है, जिसके लिए यूरेनियम चाहिए होता है। तो यूरेनियम का पहला बैच जो कि बांग्लादेश को मिल गया है। इसी प्रकार की सेम दोस्तों हमने भी 1988 के टाइम पे कुंदाकुलम जब तमिलनाडु के अंदर हमने न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाया था, तब उस टाइम पे हमने यूएसएसआर से दोस्तों मदद है जो कि ली थी, है ना। और अभी बांग्लादेश जो है वो फर्स्ट यूरेनियम डिलीवरी है जो कि Russian backed nuclear power plant के लिए ले रहा है। और हालांकि यार वेस्टर्न कंट्रीज ने सैंक्शन लगा रखे हैं, लेकिन बांग्लादेश के लिए डेवलपमेंट जरूरी है, इलेक्ट्रिसिटी जरूरी है, इसलिए उन्होंने ये शेख हसीना ने रशिया के साथ अपने रिलेशनशिप को इंप्रूव करते हुए जो है ये काम किया है। 12 बिलियन डॉलर का दोस्तों प्लांट है, 90% जो है इसको लोन है जो कि मिल गया है, है ना। और चलिए ठीक है, कैपिटल से 175 किलोमीटर दूर के आसपास जो कि बताया गया। 2017 में इसके ऊपर काम है जो कि स्टार्ट हुआ था। 1200 मेगावाट का प्लांट है, ध्यान रखिएगा, राइट। 2025 तक जो है ये काम करना स्टार्ट कर देगा। यूरेनियम के बारे में बात करें तो आप सभी को मालूम है काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूरेनियम आपको लो कंसंट्रेशन के अंदर सॉइल में, रॉक में और वाटर में, सॉइल में, रॉक में और वाटर में, तीनों जगह पे आपको लो कंसंट्रेशन के अंदर मिल जाता है, है ना। सिल्वर व्हाइट होता है, रेडियो एक्टिव मेटल है, बहुत ही हार्ड है, डेंस है, मेलिएबल है और बहुत ही हाई डेंसिटी का होता है यूरेनियम। इसके अलावा कोल्ड वाटर के साथ में रिएक्ट भी कर सकता है, है ना, यूरेनियम ऑक्साइड भी बना सकता है और आपको बहुत सारी एप्लीकेशन में ये मदद करता है, जैसे कि रेडियो एक्टिव शील्ड बनाने के अंदर, रेडिएशन से बचाने के लिए, रेडियोमेट्रिक डेटिंग के लिए, एटॉमिक बम बनाने के लिए और साथ में इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन, एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। सबसे चीपेस्ट सोर्स जो माना जाता है बिजली बनाने के लिए वो न्यूक्लियर पावर को ही माना जाता है, समझ गए। और ये ज़्यादा एनवायरनमेंट को भी नुकसान नहीं पहुंचाता है, इसलिए इसको प्रेफर है जो कि पूरी दुनिया में किया जाता है। फ्रांस के अगर आप देखोगे तो 70% एनर्जी जो है वो न्यूक्लियर से चल रही है। हमारे देश में अभी बहुत हम लोग पीछे, हमारे 5 से 7% ही है जो कि न्यूक्लियर से हम लोग बना रहे हैं। अभी भी हम लोग क्या है कोयले से ज़्यादा कर रहे हैं अभी हम लोग काम, 60 टू 70% अभी भी कोयले के ऊपर है, है ना। यूरेनियम हम लोग एनपीटी के जो एनजीटी है, non suppliers group, nuclear suppliers group, उसके भी हम लोग मेंबर नहीं है, चाइना हमें रोक लेता है। अगर हम उसको मेंबर बन जाते हैं कैसे भी करके तो हमारे पास यूरेनियम की क्वांटिटी बढ़ जाएगी, तो फिर हम लोग ज़्यादा न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऊपर काम कर पाएंगे। इवन दो हमने टारगेट कर रखा है कि 2030 तक 24,000 मेगावाट है जो कि इलेक्ट्रिसिटी बना लेंगे, अभी हम लोग 6 से 7,000 मेगावाट के आसपास है जो कि है, है ना। हमारे यहाँ पे सात आठ से नौ न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो कि अभी एक्टिवली काम कर रहे हैं, सब जगह पर है, गुजरात, महाराष्ट्र, जैतापुर हो गया महाराष्ट्र में, तमिलनाडु के अंदर हो गया, कल्पकम और कुंदाकुलम हो गए, रावत भाटा हो गया, नरोरा हो गया यूपी के अंदर, है ना। और भी कई जगह पे हम लोग बना रहे हैं, वेस्ट बंगाल में बना रहे हैं, एमपी में बना रहे हैं। चलिए ठीक है। और यूरेनियम डिपॉजिट हमारे इंडिया में कहाँ पे मिलता है, वो आपको दरबार रॉक्स जो वाला जो रीजन है, झारखंड वाला जो रीजन है, वहां पे आपको देखने को मिलता है, है ना। सिंगबम कॉपर बेल्ट जो है उस वाले एरिया में। इसके अलावा उदयपुर में, अलवर में, राजस्थान के झुंझुनू में, है ना, दुर्ग है छत्तीसगढ़ के अंदर, बंदहरा है महाराष्ट्र के अंदर, कुल्लू है हिमाचल में, यहाँ पर भी आपको जो है इसके रिजर्व देखने को मिलते हैं, जो हमारे रिसर्च में पता लगा है। अभी जो मेजर जो है वो जोगाड़ा और सिंगबम माइंस, ये वाला जो एरिया है, यहाँ पर आपको मेजरली करंटली जो है यहाँ पर ही आपको यूरेनियम की माइन देखने को मिलेगी। यूरेनियम की जो और भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो थोरियम। थोरियम के केरला में डिपॉजिट बहुत ज्यादा है, वो अभी टेक्नोलॉजी के ऊपर पूरी दुनिया काम कर ही रही है, हम लोग भी इसके ऊपर काम कर रहे हैं। दुनिया का 60 से 70% थोरियम हमारे पास है, अगर हम लोग उसको यूटिलाइज करने में सक्सेसफुल बन गए तो फिर हमें यूरेनियम की जरूरत नहीं, हम उससे भी जो है भयंकर इलेक्ट्रिसिटी और एटम बम दोनों है जो कि बना सकते हैं, ठीक है। चलिए दुनिया की बात करें तो दुनिया में देखो ऐसा ही होता है, लोग है ना यूरेनियम जो है इलेक्ट्रिसिटी के लिए काम में लेते हैं, लेकिन साथ में न्यूक्लियर के लिए भी एटम बम्स और न्यूक्लियर बम बनाने के लिए भी काम में ले रहे हैं। इसी वजह से प्रोडक्शन काफ़ी सारे देशों में, पहले तो सिर्फ 2-3 देशों के पास ही था, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते अभी 7-8 कंट्रीज, 9 कंट्रीज के पास पहुंच गया है। ये अरावली है, यहाँ पर भी आपको मिलेंगे, सोन वैली में भी आपको इसका डिपॉजिट मिलेगा, है ना। इन सब जगह पे आपको कुछ देखने को मिलेगा। इसके अलावा अभी सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कौन कर रहा है तो कजाकिस्तान है दोस्तों। कजाकिस्तान के पास में कुछ भी नहीं है और ज्यादा, तो यूरेनियम के ऊपर सबसे ज्यादा खेल रहा है कजाकिस्तान और कनाडा, ये दोनों सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कर रहे हैं। रिजर्व की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया दोस्तों रिजर्व में दुनिया का 28% ऑस्ट्रेलिया के पास है, कजाकिस्तान के पास 18%। ऑलराइट, उसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको मिलेगा साउथ अफ्रीका, कनाडा 12%। तो ये दुनिया में कंट्रीज है जिनके पास में आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ यूरेनियम है जो कि देखने को मिलेगा। आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस की दोस्तों। तो इंडियन एक्सप्रेस पे कल जो है पहला मैच हुआ न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का, और न्यूजीलैंड ने बहुत बुरी तरीके से धोया इंग्लैंड को। मतलब ऐसा लगा कि मैच आ, खेल मतलब दो बंदे ही खेल रहे हैं मैच, पूरा मैच ही दो बंदों ने एक विकेट गिरा और 36 ओवर में 280 रन जो कि बना दिया। मतलब अगर इस हिसाब से तो अगर 400 रन भी बनाता इंग्लैंड तो भी शायद जीतना मुश्किल था इंग्लैंड का। तो न्यूजीलैंड ने खतरनाक प्ले किया। कल स्टेडियम खैर खाली था, शाम होते होते 20,000 लोग हैं जो कि आ गए थे। चलिए तो होपफुली काफ़ी सक्सेसफुल है जो कि इस बार ओडीआई वर्ल्ड कप जाएगा और इस बार हम लोग वापस जीते यार, है ना। वापस से कट रहा है क्या ऊपर का इंडियन एक्सप्रेस कट रहा है ना मेरे ख्याल से थोड़ा सा, चलो कोई बात नहीं, वैसे ऊपर का काम भी नहीं है कोई ज़्यादा, ठीक है। तो फ्रंट पेज पर तो कुछ खास ऐसा नहीं है। आ, हमारे लिए जो यहाँ पे ये वाली न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, फ्रंट पेज वाले भी, जो कि मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश में दोस्तों इलेक्शन है जो कि आने वाले हैं और शिवराज सिंह चौहान जो कि वहां पे सीएम है, तो उन्होंने एक बहुत ही ज़बरदस्त घोषणा है जो कि करी है। आपको मालूम है कि महिलाओं का प्रपोजिशन अगर परसेंटेज में बात करें तो 50% के आसपास ही पॉपुलेशन में, तो महिलाओं के वोट के लिए दोस्तों 35% जो है रिजर्वेशन है जो कि दिया है सरकारी सारी नौकरी के अंदर, बस एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की छोड़ के, ठीक है। तो अच्छी बात है वैसे कि अगर पॉपुलेशन में 50% है तो नौकरियों में भी 50% होना चाहिए वैसे तो खैर, है ना। लेकिन अभी 35% का अनाउंसमेंट है जो कि किया है, काफ़ी सही चीज़ है वैसे। जॉब कोटा जो है वो महिलाओं को दिया गया है असेंबली इलेक्शन से पहले, इसलिए थोड़ा सा वही है कि लोगों को इतना अच्छा लगता नहीं है, लेकिन जीतने के बाद अगर ये सब घोषणाएं होती है ना कि भाई तो ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब जीतने के बाद। ये तो वही वाली बात है ना कि दोस्ती आ, बुरे टाइम पे देखी जाती है, अच्छे टाइम पे तो सभी दोस्त हैं। <laughs> तो लेकिन ठीक है, what ever it is, लेकिन अच्छी बात है महिलाओं के लिए 35% रिजर्वेशन है जो कि महिलाओं को सारी गवर्नमेंट जॉब में दिया गया है, बस एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को छोड़ के। ऑलराइट, चलिए, तो सारी की सारी सर्विसेज के अंदर है। तो ये अनाउंसमेंट है जो कि रिसेंटली किया गया है। Madhya Pradesh civil services rule जो है 1997, उसके अंदर ये अमेंडमेंट है जो कि अभी चेंज है जो कि किया गया है, है ना। और फिर टीचिंग पोस्ट के लिए 50% है, पुलिस के अंदर 35% है, और ठीक है, तो ये दो घोषणा है जो कि इनके द्वारा करी गई है। 48% के आसपास जो वोट है वो महिलाओं के हैं आज के टाइम पे। चलिए आगे बात करते हैं इंडिगो को लेकर। इंडिगो ने दोस्तों एक नया इनिशिएटिव है जो कि लॉन्च किया है। अभी आपको मालूम है कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था जो एटीएफ जो, आ, जो जेट फ्यूल है उसकी प्राइस इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ गई। और आपको मालूम है कि फ्लाइट का जो टोटल कॉस्ट होता है ना, एक बार जहां अगर फ्लाइट एक जगह से दूसरी जगह जाती है तो उसका 40-50% तो जो कॉस्टिंग होती है उसकी फ्यूल की होती है, समझ गए। तो अभी इंटरनेशनल मार्केट में फ्यूल प्राइसेस पिछले 2-3 हफ्तों से, पिछले 2-3 महीनों से बढ़ रहे हैं, है ना। तो बढ़ रहे हैं प्राइसेस, तो इंडिगो ने क्या किया जो कि मार्केट शेयर का 60%, मतलब 60, 100 में से 60% आज जो मार्केट शेयर है फ्लाइट का, एविएशन का, वो इंडिगो के पास। तो इंडिगो ने एक नई स्ट्रैटेजी निकाली है कि कैसे इसको कंपनसेट करे। इन्होंने इसको किलोमीटर के हिसाब से कर दिया। जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, पेपर में कोई नहीं पूछेगा, पता होना चाहिए बस जनरली। अगर 0 से 500 किलोमीटर तक अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो आपको जो जेट फ्यूल का चार्ज है वो 300 रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। 1000 किलोमीटर तक जा रहे हो तो 400 रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो ये फ्यूल चार्ज जो कि एक्स्ट्रा लगाया जाएगा अकॉर्डिंग टू द डिस्टेंस आप कितना जा रहे हो। तो ये नई स्ट्रैटेजी और बहुत ही तगड़ी स्ट्रैटेजी है, मतलब लोगों को इससे ज़्यादा बुरा भी नहीं लगेगा और दोनों एयरलाइंस का भी नुकसान बच जाएगा। जनता के ऊपर तो खैर भार पड़ेगा डेफिनेटली, लेकिन वही है, लेकिन तरीका निकाल लिया कि किस तरीके से इंडिगो जो है वो प्रॉफिटेबल रह सकता है और ज़्यादा पैसे कमा सकता है। आ, आने वाले टाइम पे दोस्तों प्राइसेस बहुत बढ़ने वाली है फ्लाइट की, तो अगर आप 2-3 महीने बाद में कहीं पे जाने की प्लानिंग कर रहे हो फ्लाइट से, समझ गए मेरी बात, तो अभी टिकट करवा लेना क्योंकि 2-3 महीने बाद इतनी प्राइस बढ़ जाएगी कि आपको 2 से 3 गुना प्राइस देना पड़ेगा। ऑलराइट, चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं मीथेन इमिशन को लेकर। देखो आप सबको मालूम होगा कि हमारे यहाँ पे 80 गुना ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड से डेंजरस होती है ग्लोबल वार्मिंग के लिए मीथेन।
समझ गए। और मीथेन की बात करें तो मीथेन ज्यादातर प्रोड्यूस कहाँ से होती है? लाइव स्टॉक से, कैटल से, है ना, यहीं से प्रोड्यूस होती है। तो कैसे हम लोग, अब ऑब्वियस बात है ना यार, हम लोग हमारे गाय है या फिर जो हमारे कैटल है बाकी सब, उनको हम लोग वो थोड़ा ना कर सकते हैं कि भाई मीथेन इमिशन हो रहा है, काम करो, यूज ही मत करो। दूध कहाँ से आएगा, डेयरी प्रोडक्ट कहाँ से आएंगे, है ना। बहुत ज़रूरी है लोगों के लिए, किसानों के लिए, सब लोगों के लिए। तो हमें तरीके निकालने ज़रूरी कि कैसे हम लोग इसको मिटिगेट है जो कि कर सकते हैं। तो आज के टाइम पे रिसेंट जो FAO है ना, उसने एक रिपोर्ट है जो कि भेजी है जिसमें बोला है कि methane emission in livestock and rice system. तो इसमें हाईलाइट किया है कि क्लाइमेट के ऊपर जो इंपैक्ट है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है मीथेन का। एक बच्चा बोल रहा है कि सर क्या सर हम अभी ट्रेन में स्लीपर से नहीं गए, आप प्लेन की बात कर रहे हो। यार शिवा सारा वक्त आएगा, don't worry, ऐसे एक दिन प्लेन वाला वक्त भी आएगा, एक दिन शिप वाला वक्त भी आएगा, ठीक है, सारे वक्त आएंगे। मैंने खुद ने मेरे कॉलेज डेज तक तो मतलब ट्रेनों में जनरल में इतना सफ़र किया है, क्या बताऊँ, <laughs> मतलब मेरे को याद भी नहीं है कितना जनरल में मैं नीचे ऊपर साइड में कहाँ कहाँ पे घुस घुस के नहीं सोया हूँ, है ना। और बाय चॉइस, मतलब मजबूरी, मतलब चलो आपको मजबूरी है कोई बात नहीं, लेकिन बाय चॉइस अब हिमाचल जाना है, अब कैसे जाएंगे, तो ठीक है, मतलब एक बार तो <laughs> जो बीच में लोग नहीं होते जहाँ पे लोग सामान रखते हैं उसके नीचे फिट होके जाना पड़ा था मतलब, और वो भी कहाँ से, गोवा से जयपुर, समझ रहे हो कितना डिस्टेंस है, दो दिन ढाई दिन का सफ़र है। तो दिन ज़िंदगी में सारे वक्त आते हैं यार, ऐसा कुछ नहीं है। कभी आपको पैदल भी बहुत चलना पड़ेगा। एक वक्त ऐसा भी होता है जब आपके मोटरसाइकिल में दस रुपये बीस रुपये का पेट्रोल डलाने के भी नहीं होते, चार बार आप हिलाते हो, उसके बाद देखते हो यार चार किलोमीटर जा पाऊंगा कि नहीं जा पाऊंगा, है ना। मैंने तो बहुत घसीटी है, सच ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मतलब मोटरसाइकिल भी किलोमीटर किलोमीटर घसीटी है, खड़ी भी करके गया है, पेट्रोल नहीं मिला <laughs> या पेट्रोल के पैसे नहीं है, तो जबकि पेट्रोल तो बहुत सस्ता होता था पहले तो, लेकिन वो उतने भी नहीं होते थे पैसे। तो वो वाला वक्त भी देखा है, है ना, पैदल वाले भी देखा है, बस वाला भी और ट्रेन वाला भी, और ठीक है, तो अब सारी चीज़ें ही चलती है लाइफ में, है ना। तो ठीक है, सारा वक्त आता है, आप तो बस बढ़िया मेहनत करो, जो काम पसंद है वो करो यार। जितनी अच्छी मेहनत करोगे, जितना अपना टाइम अपने करियर पे डिवोट करोगे, उतना ही जल्दी है जो कि चीज़ें फिगर आउट होके आएगी आपके पास, ठीक है, सिंपल बात है। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट है, और मतलब आज ये बहुत खतरनाक टैलेंट था मेरा तो, कि मैं ऐसा पेट्रोल की टंकी हिला के पता कर लेता था कि कितने किलोमीटर चलेगी। तो मेरे सारे दोस्त भी मेरे को बोलते थे यार मैं बताना कितने किलोमीटर। <laughs> एक बार तो मैं जब ऐसे बाइक को अपना ऐसे हिलाते हैं ना, तो उसमें से पेट्रोल कितना छलक रहा है अंदर, अगर बिल्कुल भी नहीं छलक रहा, आवाज़ ही नहीं आ रही है, तो भाई फिर तो यह है कि दो चार पाँच किलोमीटर चल जाओ, बहुत बड़ी बात है। थोड़ा बहुत भी कितना छलक रहा है उससे सारी जानकारी मिल जाती है कितना किलोमीटर आप जून के आ सकते हो। <laughs> ठीक है, चलिए तो हो गई बात ये वाली तो। और अब इसके ऊपर क्या है, एक ग्लोबल कॉन्फ्रेंस भी है जो कि करवाई गई है।
है ना, कि कैसे जो है हम लोग ग्लोबल कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं सस्टेनेबल लाइवस्टॉक के ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर, क्योंकि बहुत जरूरी है ना। हम आज हम लोग चाहे आ, ये बोले कि यार देखो प्लांट बेस्ड फूड बहुत अच्छा है, प्लांट बेस्ड फूड ही कंजप्शन करना चाहिए आपकी बॉडी के लिए, हेल्थ के लिए, सब चीज़ों के लिए, सारी बातें सही है, कोई डाउट नहीं है, लेकिन एनिमल फूड को हम डिनाई नहीं कर सकते, क्योंकि अभी हमारे यहाँ पे इतना हम लोग ग्रीन कवर या फिर इतना एकदम से तो प्रोडक्शन हम लोग ग्रीन कवर की तरफ जा नहीं सकते ना, वीगन की तरफ या सभी वीगन बन जाए, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इतना प्रोडक्शन लार्ज नहीं है कि हम लोग सिर्फ प्लांट बेस्ड के ऊपर डिपेंड हो सके दुनिया। हाँ हो सकती है फ्यूचर में, लेकिन वो धीरे धीरे ग्रेजुअल चेंज होगा। तो लेकिन एनिमल फूड उतना ही जरूरी है आज भी पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि बहुत सारी इंडस्ट्रीज चल रही है, ठीक है। तो अब कैसे जो है इसको भी रखना है और साथ में मीथेन इमिशन को भी रोकना है, उसको लेकर दोस्तों यहाँ पे असेसमेंट रिपोर्ट है जो कि जारी करी गई है। तो रिपोर्ट में यही बताया गया है कि जो भी हमारे आ, जो भी हमारे लाइव स्टॉक है, यहां से दोस्तों 32% जो है वो ग्लोबल एंथ्रोपोजेनिक मीथेन का इमिशन है जो कि होता है। राइस की पैडी से 8% के आसपास होता है। अदर ह्यूमन एक्टिविटीज जो है जैसे कि oil, natural gas system, landfill है ना, माइंस, यहां से भी जो है मीथेन का इमिशन देखने को मिलता है, लेकिन मेजर तो लाइव स्टॉक से ही है। तो और डेली हाईएस्ट इमिटर है आज के टाइम पे कैटल, उसके बाद में उसी के अंदर आपको शिप, गोट, बफेलो ये सब आपको देखने को मिलेगा। मीट और मिल्क दोनों के प्रोटीन के सोर्स है जो कि आज के टाइम पे माने जाते हैं। ग्लोबल डिमांड दोस्तों एनिमल प्रोडक्ट की 60 से 70% हर साल, मतलब 60 से 70% बढ़ जाएगी 2050 तक, यानी कि ये नीचे नहीं जा रही है एनिमल प्रोडक्ट की डिमांड, ये ऊपर ही जा रही है। मैं आपको पर्सनली तो हमेशा ये राय दूंगा, मतलब जितना मैं फिटनेस के बारे में जानता हूं, पढ़ता हूं, देखता हूं, है ना, कि हमेशा ज्यादातर आपका फूड कंजप्शन हमेशा प्लांट बेस्ड होना चाहिए, है ना। लेकिन ठीक है, अगर किसी के पास में है ही नहीं यार, रिसोर्सेज नहीं है, ओके, एक अच्छी डाइट की हम लोग तब बात करते हैं तब आपके पास में बेसिक रिक्वायरमेंट पूरी होती है, तब उसके बाद <laughs> सेकंड होती है। दुनिया में 50% लोगों के पास में तो बेसिक रिक्वायरमेंट भी पूरी नहीं होती है। दुनिया में करोड़ों, दो से तीन करोड़ तो रिफ्यूजीज हैं दुनिया के अंदर, जो दो वक्त का खाना मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। ये भी मैं नंबर कम बता रहा हूँ आपको। तो एनिमल इसीलिए जो है वो ग्लोबल डिमांड पिछले 2050 तक और बढ़ जाएगी, ठीक है। इसमें ये कर सकते हैं इसको काउंटर करने के लिए कि जो फूड की क्वालिटी जो हम लोग कैटल को देते हैं, जो हमारे लाइव स्टॉक को देते हैं, उसको इंप्रूव कर सकते हैं, समझ गए। अगर फूड की क्वालिटी उनकी बेहतर होगी तो इमिशन भी जो है वो थोड़ा लो हो जाएगा। न्यूट्रिशन की जो उनकी डेंसिटी है, है ना, डाइजेस्टिबिलिटी है, माइक्रोबियल कंपोजिशन है, अगर हम लोग एनिमल ब्रीडिंग करवाते हैं तो हम लोग इन चीज़ों को जो है वो मिटिगेट कर सकते हैं। एनिमल ब्रीडिंग करना, मैनेजमेंट करना, feed management, diet formulation, okay, rumen का मैनिपुलेशन, ये सारे करके जो है हम लोग उसकी स्ट्रेटेजी अपना के मीथेन के प्रोडक्शन को कम कर सकते हैं। पॉसिबिलिटीज है अच्छी खासी। मीथेन आप सबको मालूम है सिंपलेस्ट हाइड्रोकार्बन है दोस्तों, एक कार्बन के एटम और चार आपको हाइड्रोजन सी एच फोर, ये हम लोग मीथेन कहते हैं। फ्लेमेबल होती है और इसको फ्यूल के तौर पर पूरी दुनिया में काम में लिया जाता है। Most powerful green house gas है, मतलब जितनी हम लोग यहाँ से हमें सालों लग जाएंगे, जितनी 10 साल में जितनी ग्रीन ग्रीन हाउस गैस का एमिशन मीथेन करता है ना, उसको काउंटर करने के लिए मतलब सैकड़ों साल चाहिए, हजारों साल चाहिए, तो बहुत ज्यादा डेंजरस है। 80 टाइम ज्यादा वार्मिंग पोटेंशियल है कार्बन डाइऑक्साइड से पिछले 20 साल के अंदर अगर एटमॉस्फेयर में देखा जाए तो। ठीक है, इनिशिएटिव दोस्तों हमने भी एक इनिशिएटिव लॉन्च किया था हरित धारा नाम से, इसमें आईसीएम, आईसीआर के द्वारा किया गया था। हमने इसमें फीड के सप्लीमेंट जारी किए थे, सप्लीमेंट जो होते हैं हमारे कैटल के लिए, तो अगर वो सप्लीमेंट वो बॉडी में लेगी तो एंटी जो मिथेनोजेनिक जो उसकी बॉडी में मिथेन है वो कम प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो ये सप्लीमेंट है जो कि डेवलप करे गए थे, इसका नाम है हरित धारा। इससे हम लोग कैटल का जो मीथेन इमिशन है 17 से 20 परसेंट है जो कि कम कर सकते हैं और मिल्क के प्रोडक्शन को भी बढ़ा सकते हैं। इसी प्रकार से ग्लोबली भी दोस्तों methane alert and response system MARS नाम का मिशन है जो कि लॉन्च किया गया, ताकि दुनिया में सैटेलाइट को यूज करके मीथेन को डिटेक्ट कर सके, दुनिया में कहां पर है, कितना है, और फिर उसके ऊपर काम कर सके। एक ग्लोबल मीथेन प्लेज भी ली गई थी ग्लासगो के अंदर, अभी 2021 में कॉप 26 हुआ था ना, तो 100 कंट्री ने दोस्तों वॉलंटरली शपथ ली थी कि हम लोग मिलकर जो कि मीथेन को कम करेंगे, 2030 तक 30 परसेंट रिड्यूस करेंगे 2020 के लेवल पे। हमने ये प्लेज है जो कि नहीं ली थी। ऑलराइट, क्वेश्चन भी आते रहते हैं मीथेन हाइड्रेट के। 2019 में सवाल आया था कि ग्लोबल वार्मिंग जो है वो मीथेन गैस से ट्रिगर होती है, बिल्कुल सही बात है। मीथेन हाइड्रेट आपको आर्टिक के अंदर देखने को मिलेगा, जो भी डिपॉजिट होते हैं वहां पे मीथेन होता है हमेशा, ये भी सही बात है। और मीथेन जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड के तौर पे ऑक्सीडाइज हो जाती है 10-20 साल के बाद में, ये भी सही बात है। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे डी सही था। एक और सवाल है, क्रॉप को बर्न करने से कौन कौन सी गैस है जो कि रिलीज होती है? हर प्रकार की गैस रिलीज होती है यार, carbon monoxide, methane, ozone, sulphur, तो आपका डी सही आंसर होगा। 2019 के दो सवाल है, बिल्कुल सिंपल सिंपल। आगे बात करते हैं मिलिट्री नर्सिंग सर्विस को लेकर। 98 रेजिंग डे है जो कि अभी सेलिब्रेट किया गया। अभी क्या था, फर्स्ट ऑफ October को हमने 98वां हमने एमएनएस, एमएनएस मान मिलेगी जो मिलिट्री के अंदर जो नर्सिंग सेवाएं हैं ना, उनके दिन को जो है हमने सेलिब्रेट किया है। ऑल वुमेन सर्विसेज दोस्तों हमने बहुत पहले ही शुरुआत कर दी थी ब्रिटिशर्स के टाइम पे आर्म्ड फोर्सेस के अंदर, ठीक है। उसके बाद में और उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़बरदस्त रहता है जब हमारे वर्ल्ड वॉर वन हुई या टू हुई या कोई भी हमारी वॉर होती है तो उसके अंदर जो नर्सिंग सर्विसेज है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है हमारे जवानों का ध्यान रखने के लिए। ऑलराइट, तो pre independence colonial British time पे जो है ब्रिटिश आर्मी के टाइम पे इसको 1988 के टाइम पर ही दोस्तों इंडियन आर्मी नर्सिंग सर्विसेज है जिसका फॉर्मेशन किया गया था। ये मिलिट्री नर्सिंग सर्विस का ही विंग है जो कि माना जाता है। 1926 के अंदर हमने परमानेंट नर्सिंग सर्विस बना ली हमारे इंडियन मिलिट्री नर्सिंग सर्विस के अंदर ही। आगे बात करते हैं नेशनल टर्मरिक बोर्ड को लेकर। देखो अभी हमने आपको मालूम है टर्मरिक हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, हल्दी हमारे लिए, हमारे जितने भी पुराने ग्रंथ है सबके अंदर हल्दी की इंपॉर्टेंस को बताया गया है। आज भी अगर आपकी बॉडी में पेन है या कुछ भी, अगर थोड़ा सा हल्दी भी लेते हो ना तो आपकी बॉडी को काफी रिलीफ मिलता है। तो हमने नेशनल एक टर्मरिक बोर्ड है जो कि बना दिया ताकि हम लोग एक्सपोर्ट को लेकर थोड़ा बेहतर परफॉर्म कर सके। वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है दोस्तों, 75% जो है ना हल्दी पूरी दुनिया में कंज्यूमर या एक्सपोर्टर के तौर पे हमारे ही कंट्री में यूज करी जाती है।
ठीक है, इसीलिए सरकार ने इसका एक बोर्ड ही बना दिया। चेयरमैन बनाया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, कुछ मेंबर्स बनाए गए हैं, है ना, जो कि मिनिस्टर ऑफ आयुष से बनाए जाएंगे। तो इस प्रकार का एक पूरा का पूरा बोर्ड, चेयरमैन, मेंबर, ये सब है जो कि इसमें बनाया गया है। चलिए, तो ये लोग क्या करेंगे, इंडिया में स्पाइस मार्केट को ग्रो करने का काम करेंगे। तो अभी हमारे दुनिया में 62% का कंट्रोल है टर्मरिक मार्केट के अंदर, हम इसको और आगे लेके जाएंगे। महाराष्ट्र नंबर वन पर है, तेलंगाना, कर्नाटका, अगर मैं हल्दी की बात करूं तो, ठीक है। तो एक बिलियन डॉलर 2030 तक हम लोग एक्सपोर्ट करने का टारगेट है जो कि कर सकते हैं इस वाले के अंदर। नेक्स्ट है जो कि है चेनाब ब्रिज को लेकर दोस्तों, रिसेंटली जैसा कि आपको मालूम है वर्ल्ड का हाईएस्ट स्टील आर्च ब्रिज है जो कि हमने बनाया चेनाब रिवर के ऊपर, ठीक है, रेल ब्रिज है ये जम्मू एंड कश्मीर। इससे हमने श्रीनगर को बाकी हमारे जो डिस्ट्रिक्ट है, है ना, जे एंड के के, उनसे हमने इनको कनेक्ट है जो कि कर दिया है। ऑलराइट, तो टूरिस्ट स्पॉट के तौर पे दोस्तों इसको डेवलप है जो कि किया जा रहा है। तो बकल और कौरी रायसे डिस्ट्रिक्ट जम्मू एंड कश्मीर में जो है उनके बीच में इसको बनाया गया। 1.3 का लॉन्ग ब्रिज है, है ना, और नियर बाय 350 मीटर है जो कि चिनाब रिवर के ऊपर देखने को मिलता है। Highest single arch railway bridge है पूरी दुनिया के अंदर। उधमपुर, श्रीनगर, बारामूला, जो हमने उधमपुर को, श्रीनगर को और बारामूला को जो रेल के थ्रू कनेक्ट किया है ना, उसी का पार्ट है चिनाब ब्रिज। उसी के अंदर जर्नी में एक छोटा सा पार्ट है 1.3 किलोमीटर का, समझ गए। तो ये जो पूरा रेल प्रोजेक्ट है ना, ये तो काफी बड़ा है, नियर बाय नियर बाय पौने तीन सौ किलोमीटर का है। इसको नेशनल प्रोजेक्ट के तौर पे 2002 के अंदर डिक्लेयर किया गया। कश्मीर से हम लोग बाकी जगह को कनेक्ट करने के लिए काफी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट, तो इसमें कई सारे ब्रिजेस है, कई सारे टनल है जो कि बनाए गए। 38 तो टनल बनाए गए हैं, आप सोचिए। सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट टनल भी इसी के अंदर है, टी फोर्टी नाइन, बारह किलोमीटर का टनल है ये। लॉन्गेस्ट ट्रांसपोर्टेशन टनल है जो कि कंट्री का बन चुका है। इसके अलावा कई सारे ब्रिजेस भी जो है इसके अंदर कंस्ट्रक्शन किए गए हैं। फर्स्ट केबल स्टेड ब्रिज जिस है ना, अंजी खंड, ओके, ये भी यहां पर बनाया गया है। चलिए आगे बात करते हैं एक और नई मिसाइल सिस्टम के बारे में जो कि है short range air defence system. अब है ना, इसका नाम है V S H, V S H O R A D. तो ये आपसे पूछ सकते हैं पेपर में कि ये कौन सी है, तो नाम से दिख रहा है वैसे तो कह रहा है आपको वेरी शॉर्ट, ठीक है, very short range air defence system है ये। तो शॉर्ट रेंज के अंदर जो है ये डिफेंस करने में मदद करता है। तो इंडियन डिफेंस ने अभी रिसेंटली डीआरडीओ ने जो है एक टेंडर निकाला है, 30 यूनिट जो है ना वो लोग इसकी चाह रहे हैं मिसाइल सिस्टम की। अब हमारे डीआरडीओ की ही जो यूनिट है रिसर्च की, वो इसके ऊपर काम करके बना के देगी। ओके, ये man portable air defence system है। स्पेशली जो लो एल्टीट्यूड के ऊपर जो अगर हवाई फायर होते हैं ना, उससे रोकने के लिए हमें काफी मदद करता है। यानी कि शॉर्ट रेंज के अंदर अगर एयर डिफेंस एयर अटैक होता है तो उससे रोकने के लिए हमारे लिए बहुत जरूरी है। शॉर्ट रेंज का है, लाइट वेट है, पोर्टेबल है, एक जगह से दूसरी जगह भी इसको लेके जाया जा सकता है। ऑलराइट, तो ये था दोस्तों आज के सारे आपके इंपॉर्टेंट आर्टिकल। अभी रिसेंटली बीपीएससी का प्रीलिम्स का पेपर भी हुआ है, तो वहां पर भी कैसे क्वेश्चन आए हैं करंट अफेयर के, वो भी एक बार देख लेते हैं। आरपीएससी के तो हमने देख लिए थे सारे करंट अफेयर के क्वेश्चन। बीपीएससी के अगर मैं बारे में बात करूं तो ज्यादातर देखो मैं हमेशा बोलता हूं कि अभी भी अगर आप कोई स्टेट का पेपर दे रहे हो तो स्टेट के Current Affairs आते हुए सवाल, तो देखो इसके अंदर भी कई सारे सवाल इस बार बिहार के लोकल आए हैं। बहुत ही सिंपल सिंपल सवाल है, लेकिन आपको पढ़ना जरूरी होता है लोकल वाले Current Affairs भी। जैसे कि लोएस्ट फीमेल वर्कफोर्स का पार्टिसिपेशन रेट क्या रहा 2020 से 22 के बीच में, ठीक है, वर्क फीमेल का वर्कफोर्स कितनी महिलाओं ने जो है वो पार्टिसिपेट किया लेबर के तौर पे, काम के तौर पे, तो यहां पे मेरे ख्याल से 4% रूरल में था, 6.5% अर्बन के अंदर है। Maximum number of tax industries in which district, कौन से नंबर सबसे ज्यादा इंडस्ट्रीज आपको टैक्स वाले कौन से जिले में देखने को मिलेगी, एक सवाल ये पूछा गया और बहुत ही बेसिक से है स्टेट के Current Affairs के तौर पे, है ना, तो किशनगंज आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल आया बिहार इकोनॉमिक सर्वे का। हर स्टेट का जो इकोनॉमिक सर्वे है वहां से दो चार सवाल तो आते ही आते हैं, है ना। जीडीपी ग्रोथ रेट है जो कि 2020-21 के बीच में क्या रही, जब मैं बात करता हूं, हाँ ठीक है, what was the rate of growth of gross state domestic product, तो ज्यादा नहीं थी because Covid के हालात थे, तो मात्र 2.5% की ग्रोथ है जो कि 20-21 के अंदर देखने को मिली थी। ओके, हाईएस्ट एफडीआई अप्रैल से सितंबर 2022 के बीच में कौन से राज्य में देखने को मिली? देखो सबसे ज्यादा एफडीआई आया था महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र ऑप्शन में नहीं है, सेकंड नंबर पे था कर्नाटका, थर्ड पे था गुजरात, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटका। ऑलराइट, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। ट्रेड बैलेंस ऑफ इंडिया, कितना ट्रेड बैलेंस था? नेगेटिव में तो रहता ही है हर महीने हमारे, तो कितना था दिसंबर 2022 में, ये सवाल पूछा गया। तो हमेशा 10 से 15 के बीच में रहता है, क्योंकि एक साल में 100 से 150 के आसपास है जो कि रहता है। तो माइनस ग्यारह, देखो अब 11 वाली रेंज के अंदर देखो पॉजिटिव तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, नेगेटिव भी नहीं है, 11 से 15 के बीच में, तो ये आपका सही आंसर होगा। चलिए, first floating solar power plant Bihar में कहां पर बनाया गया? First floating solar power plant ये कहां पे था? दरभंगा में था, लेकिन दरभंगा, दरभंगा में कहां पे था? तो ये था आ, है ना, कदीराबाद के अंदर। ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, खेलो इंडिया वुमेन टूर्नामेंट के अंदर पहली बार कौन सा गेम शामिल किया गया? हमने पढ़ा भी था कि कौन कौन से गेम है जो कि इसके अंदर इंक्लूड करे गए थे, और आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ट्रैक साइकिलिंग आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। वैसे ही जीआई टैग दोस्तों अगस्त 2022 में किसको मिला है? अब आपको मालूम ही है, है ना, बिहार का कौन सा प्रोजेक्ट था, प्रोडक्ट था जिसको जीआई टैग मिला था? पढ़ के तो जाना पड़ेगा ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या था? मखाना, मिथिला का मखाना, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट 2022 के अंदर जो है वो किसको ऐड किया गया? ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा? नालंदा महावीरा, ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, इसी को ऐड किया गया था। चलिए ठीक है, एक और नीति आयोग की एसडीजी रिपोर्ट के अंदर 2020-21 में बिहार का स्कोर क्या था? कितना सिंपल क्वेश्चन है, अगर आप स्टेट का कोई एग्जाम दे रहे हो तो। नीति आयोग की जो भी स्टेट की रिपोर्ट्स के अंदर आपकी रैंकिंग जो होती है वो हमेशा करके जाया करो, इंपॉर्टेंट है। आंसर क्या हो जाएगा? 52 आउट ऑफ 100। ऑलराइट, तो आज मैंने आपको स्टेट के जो सवाल आए Current Affairs के, दो तीन जो बाहर के आए वो मैंने करवा दिए। वही 20 के आस 20-25 सवाल थे, तो अभी मैंने 10 कर दिए, 10-15 कल करवा दूंगा, तो आपका बिहार का प्रीलिम्स का पूरा क्लियर हो जाएगा Current Affairs के क्वेश्चन। ठीक है, मैं इसलिए करवा रहा हूं ताकि आपका थोड़ा आपको पता लगे कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। जो हम लोग पढ़ते हैं वो तो सारे क्वेश्चन आते ही हैं, लेकिन स्टेट के भी किस तरीके के सवाल बनते हैं। ऑलराइट, इसके अलावा अगर आपको नीट की प्रिपरेशन करनी है, ट्वेल्थ की करनी है, तो class24 पे कोर्सेज है, सीटेट के कोर्सेज है, रेलवे के कंप्लीट कोर्सेज है, आपको Current Affairs और मेरे जीके का कोर्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा ट्रिपल नाइन के अंदर कंप्लीट जीके। ऑलराइट, चलिए तो आप जाके ऐप डाउनलोड करिए, प्रिपरेशन में जाइए, यहाँ पे आपको कोर्स मिल जाएगा, मजा आ जाएगा। ऐसे जीके शायद जिंदगी में कभी नहीं पड़ी होगी। ऑलराइट, चलिए पीडीएफ आपको class24 ऐप के ऊपर मिल जाएगी। Every Sunday SSC, railway, current affair सबके फ्री टेस्ट भी आपके लिए अवेलेबल होते हैं। चलिए कल वापस से मिलेंगे सेम टाइम सेम प्लेस। कल से हम लोग हमारी Current Affairs क्लास भी, जीके क्लास भी जो है वो कंटिन्यू करेंगे। Thank you everyone, good bye and have a nice day. Thank you.